आज diwalispecial सबसे खास मिठाई की रेसिपी लेकर के आई हूँ। दिवाली हो या कोई भी त्यौहार, इसके बिना तो हर एक त्यौहार अधूरा ही रहता है। वैसे तो इन्हें बनाना ज़्यादा टफ नहीं होता है, लेकिन कुछ कुछ टिप्स होते हैं वो आप सभी के साथ शेयर करूँगी। जैसे कि ये बीच में श्रिंक हो जाते हैं, जूसी नहीं बनते हैं, फट जाते हैं, तो वो सारी शिकायत दूर होगी। और बिल्कुल जैसे मैंने दिखाया हुआ है आपको कट करके, बिल्कुल वैसे ही बन करके तैयार होंगे, अंदर तक रस भरेगा और बिल्कुल अंदर तक सिकेंगे। तो हेलो एवरीवन, मैं Sona awesome food with Sona में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो चलिए जी, पहले हम इसकी चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम तीन कटोरी चीनी डालेंगे और बराबर क्वांटिटी में पानी डालेंगे। तो कोई भी बर्तन आप नाप करके ले लीजिए, जितना आप चीनी लें उसी बर्तन में उतना ही पानी ले लें। और इसको हम कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाएंगे, बिल्कुल सिंपल तरीके से बताएंगे। ज़्यादा आप दिमाग लगाएंगे ना तो फिर ये Mawa Gulab Jamun बिगड़ जाएंगे, क्योंकि कुछ कुछ इसकी टिप्स होती है जो आप सभी को ध्यान रखनी है, बस उसी को फॉलो करना है और ये Mawa Gulab Jamun बिल्कुल बढ़िया से बन कर के तैयार हो जाएंगे। देखिए जो मावा है ना, मैंने यहाँ पर एक किलो लिया है और ये घर का ही बना हुआ मावा है, क्योंकि मैंने कल बना करके रखा हुआ था तो इसके ऊपर एक हार्ड परत जम गई है। तो अब हम इसे मिक्स करेंगे। आप बाज़ार से लाएंगे ना तो उसको भी आपको अच्छे से नीट करना है, मतलब जैसे डो होता है ना, बिल्कुल चिकना, उस तरीके से बनाना है। और इसे पाम की मदद से अच्छे से रब कर लीजिएगा। अच्छा, आज की रेसिपी आप सबको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसीलिए पहले ही बता दे रही हूँ बीच में ही, नहीं तो फिर आप बाद में ना भूल जाते हैं। और एक कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आज की रेसिपी आप सबको कैसी लगी है और अच्छे से समझाया है कि नहीं समझाया है। इस तरीके से आप ज़रूर से बना करके देखिएगा, बिल्कुल भी फेल नहीं होंगे, बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। कुछ कुछ चीज़ें अगर आप ध्यान रखेंगे ना तो बिल्कुल भी फटेंगे नहीं। जैसे पाउडर के gulab jamun बनते हैं तो उनमें तो कोई दिक्कत नहीं आती है, लेकिन जो खोआ के gulab jamun बनते हैं ना उनमें कुछ कुछ दिक्कत आती है। जैसे कभी-कभी टाइट हो जाते हैं बहुत ज़्यादा और या तो फिर वो फट जाते हैं। तो ऐसा किस लिए होता है वो अभी मैं आपको बताऊंगी सारी चीज़ें। तो देखिए, चाशनी को हम बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करेंगे। जब ये बॉयल होने लगेगी ना, एक से दो मिनट तक ही बॉयल करेंगे। इसको हमें ज़्यादा देर तक गैस पर चढ़ा के नहीं रखना है, क्योंकि हमने सारी चीज़ें परफेक्ट ली हैं, चीनी और पानी, तो उसको बॉयल करने का कोई मतलब नहीं है। अगर आप ज़्यादा पानी लेंगे तो आपको बॉयल करना पड़ेगा। चलिए जी, चाशनी तैयार हो चुकी है। अब मावा में ना हम दो, दो चम्मच मैदा डालेंगे। तो पहले मैदा को मिक्स कर लेंगे। अच्छा, इसका कोई मेज़रमेंट नहीं है। अगर आपका मावा बहुत ज़्यादा लूज़ है, ज़्यादा पानी उसमें छूट रहा है तो आपको ज़्यादा मैदा लगेगा। तो आप एक एक दो दो चम्मच करके डाल करके देखिएगा। अगर आपका मावा टाइट है तो बहुत ही कम लगेगा। तो मैंने पहले दो चम्मच डाला हुआ था, मुझे फिर भी गीला सा लग रहा था, और अभी फिर दो चम्मच डाला, यानी कि चार चम्मच डाला हुआ है। और फिर मुझे गीला लगा ना तो मैंने दो चम्मच और डाला, यानी कि छः चम्मच जो खाने वाली चम्मच होती है ना उसी से डाला हुआ है। एक किलो मावा में छः ही चम्मच पड़ा है, ज़्यादा नहीं पड़ा है। अगर हम ज़्यादा डाल देंगे ना तो फिर वो डोई फॉर्म में आ जाता है, फिर उसमें मावे का फ्लेवर कम आता है।
और देखिए एक बार हम बॉल्स बना करके देख लेंगे। अगर ये बिल्कुल चिकनी बॉल्स बन रही, बिल्कुल भी क्रैक नहीं है, तो आपने बिल्कुल परफेक्ट मैदा मिलाया हुआ है। अगर आप बहुत ज़्यादा मैदा मिला देंगे ना तो फिर क्रैक आने लगते हैं। तो अब हम जब मैदा मिलाते हैं ना तो इसमें थोड़ा सा स्पंज देने के लिए बेकिंग पाउडर मिलाया हुआ है। तो एक किलो के आसपास अब ये मटेरियल हो गया है। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच बेकिंग पाउडर मिला दिया है। अब इसे अच्छे से नीट करेंगे, मतलब पूरे में अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। और अगर आप चाहें तो इसमें बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। उसमें हम दो चुटकी सोडा डालेंगे आधा किलो में, और एक किलो में चार चुटकी डालेंगे। देखिए एक बार हम चाशनी दिखा रहे हैं, ये एक तार दो तार कुछ भी नहीं है, बस थोड़ी सी चिपचिपी चाशनी बनेगी। और जब आप बहुत बार इसे चिपकाएंगे ना तो एक तार आपको हल्का सा नज़र आएगा, बस ये परफेक्ट चाशनी बन गई है। और अब हम देखिए हमने जो ये मैदा मिला करके रखा हुआ था मावा वाला, वो मैंने 10 से 12 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख दिया था, क्योंकि हमने मैदा वगैरह डाला है ना तो थोड़ा सा सेट होगा अच्छे से। और अब हम इस तरीके से परफेक्ट बाल बॉल्स बना लेंगे। और इधर मैंने तेल भी गरम करने के लिए रख दिया है। तेल भी गरम हो रहा है तब तक कि हम अपनी ये गोलियाँ बना लेते हैं। बड़ी छोटी जैसे भी आप खाते हो उसी तरीके की बना लीजिएगा। लेकिन जो Mawa Gulab Jamun होते हैं ना वो बहुत बड़े नहीं बनते हैं, मतलब आप पाउडर के चाहें तो काफ़ी बड़े बना सकते हैं। तो एक बार ते, तेल आप चेक कर लेंगे, जैसे ही बॉल्स ऊपर आने लगेगी इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। अच्छा, एक बार डालने के बाद में ना आपको ये जो चम्मच है ना इससे आपको तेल को चलाते रहना है, मतलब ज़्यादा gulab jamun टच नहीं करना है। जैसे आप तेल को चलाते रहेंगे ना तो ये तैरते रहते हैं, तो चारों तरफ से अच्छे से सिक जाते हैं। और अगर आप तेल को चलाना बंद कर देंगे ना तो ये कुछ-कुछ एक तरफ सिकते हैं, एक तरफ थोड़े से रह जाते हैं। तो चारों तरफ बिल्कुल बराबर से सिके, इसके लिए आप इसी तरीके से चलाते रहेंगे। अच्छा, आप इसकी सेकने की ना अपने तरीके से सेक लीजिए, जैसे आपको बहुत डार्क पसंद हो तो आप डार्क सेक लीजिए। मेरे यहाँ पे थोड़ा सा डार्क पसंद है, और अगर आपको थोड़े से गोल्डन पसंद है तो उस तरीके से सेक लीजिए। देखिए सारे मैंने निकाल लिए, बिल्कुल भी फटे नहीं है, एक भी रसगुल्ला आपको फटा नज़र नहीं आएगा। और सारे ही हमने इसमें चाशनी में डाल दिए हैं। अब जब आप चाशनी में डालेंगे ना तो फिर आप चाशनी एक बार चेक कर लीजिएगा, थोड़ी सी गुनगुनी या थोड़ी सी गर्म तो होनी चाहिए, ठंडी चाशनी में नहीं डालेंगे, नहीं तो क्या होता है ना कि ये रसगुल्ले जो हैं, मतलब <laughs> काला जामुन जो है वो चाशनी नहीं पीते हैं और फिर अंदर टाइट रह जाते हैं, फिर आप कहते हैं कि देखिए ये अच्छे नहीं बने हैं। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। अगर आपने जो gulab jamun है ना इन्हें भी ठंडा करके डाला चाशनी में तो भी ये चाशनी नहीं पियेंगे, इन्हें भी गर्म ही डालें। और इधर मेरी सिस्टर पीछे से खा रही थी। वैसे हम लोगों ने पूजा के लिए पहले ही निकाल करके रख दिए थे बैच में चार पाँच जो चाशनी में हो गए थे, क्योंकि मुझे पता था कि यहाँ पर खाने के लिए आ ही जाएंगे, किसी को भी सब्र नहीं होगा, क्योंकि इतने टेस्टी लगते हैं ना gulab jamun. तो फिर चलिए अब हम कट करके भी दिखा देते हैं आपको। तो मैंने सारे डालने के बाद में पाँच से सात मिनट के बाद में इसे आपको दिखाया हुआ है। देखिए अंदर तक पूरा सिका हुआ, आपको कहीं भी अंदर गांठ सी नज़र नहीं आएगी, जैसे अंदर सिकता नहीं है, टाइट रह जाता है, बिल्कुल जूसी है, अंदर तक रस पिया हुआ है, काफ़ी अच्छा पका हुआ है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मुँह में घुल जाने वाले ये काला जामुन बनकर के तैयार हुए हैं। आप सब भी इसी तरीके से मावा वाले गुलाब जामुन बनाइएगा, इनका तो टेस्ट अलग ही होता है। और और भी कई सारी रेसिपीज़ मैंने आप सभी के साथ शेयर की हैं, जैसे मलाई लड्डू, कलाकंद बर्फ़ी की रेसिपी, ये सब आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो आप सभी को मेरी तरफ से एडवांस में हैप्पी दिवाली। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for.